हाई दोस्तो वेल्कम बेक तू मैं चैनल आपका स्वागत है मेरे यूटूब चैनल पे दोस्तो आईए आज हम बूंदी की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करेंगे तो चलते हैं बेशन की रस भरी बूंदी रस से भरी टेस्टी टेस्टी मीटी आप लोग बना के देखिए से जिस तरह से मैंने दोस्तों कि देखिए बहुत टेस्टी है कि आईए तो चलते हैं हम लोग चाशनी की त्यारी करते हैं इधर ले लिया है मैंने बहोना इसमें ले लिए एक कप चीनी आदा कप ले लिया है पानी ताकि चाशनी हमारी जंदी बन जाए है इधर अम लोग गैस पर जड़ा देंगे इसको और इसको पकने देंगे स्लोग इधर ले लिए एक बाउल बाउल में हम दो चमत बेशन निकार लेंगे इस दो चमत बेशन से बहुत सारी बूंदी बन के तयार होगी दोस्तों जो आमने दो चमत बेशन दिया है वह एक कप ही है हमारा बेशन एजो कफ हमारे पास है एक कप पानी ले लिया है अब देखते हैं कितना पानी लगेगा, पानी हम धीरे धीर लगायेँगे, होड़ा खुड़ा, भाल सारा नहीं लगायेंगे, एक गोल बना लेंगे, गोल अमारा गाड़ा होना चाहिए, धीरे धीरे इसको, दिलाते रहेंगे, ऐसे बना दिला, यह देखिए गोल हमारा गोल की थिकनस इतनी रहने चाहिए थोड़ा अच्छे से प्मिट लेंगे लंप्स नहीं रहना चाहिए इसमें प्रश्च इस तरह से इसका गोल बन जाना चाहिए थोड़ी तर रख देंगे तो फूल जाएगा अच्छे से तो बूदी हमारी अच्छी बनेगी और इसी तरह से आपको बनाना है और जो गाठ है वो हल्की से मैश कर लीजिए इसको बहुत पतला नहीं करना है ज्यादा पतला कर देंगे ना तो बूदी हमारी गोल नहीं आईगी मैंने कहां दोस्तों फूर कलर नहीं डालना है मेरे बच्चे कह रहा है मम्मी जबता बूदी में कलर नहीं आएगा तब तक कैसे अच्छा लगेगा देखिए मैंने एक तरीका निकाला कि जो हम खाने में खाना में हल्दी खाते हैं हल्दी हमारे स्वास्त के लिए अच्छी होती है अंटिसेप्टिक होती है तो इस ते नहीं हल से कि छटी डाल दी है जाए तो की पिखा तो यह वाली वीडियो इसमें क्लिप रिकॉर्ड नहीं हो पाई है इसके लिए सौरी चालती हूं दोस्तों बस दो चुटकी हप हल्दी में डाल दीजिए तुरी कितना अच्छा कलर आ गया इसमें तुरी कि दोस्तों यह लोग आ गया पता भी नहीं चल दी कि हल्दी डाली की क्लर डाला है बहुत बहुत तो अब यह अच्छा खासा खरब अगर आप लोग पास ना ओ फूर कलर ना हो ना हो ना यूज़ करते हो तो चुटकी हल्दी डाल के देखिए तो आपकी चाश्मी में बढ़ जाएगी बूली कलर फुल बन जाएगी तो बच्छों को अच्छी लगी देखने में इदर हमारा तेल गरम हो गया है देखिए मैंने बेशन की बून डाली थी वह मेरी करमोनिक वाल पता चल रही किस तरह से हो गई है कैस मैंने फ्लेम लो कर दिया कि इदर देखिए दोस्तों हमने ले लिया है यह जो कच्छुल होती है इसमें छेद होते बड़े है थोड़े और इसमें जो होल है दिखाई दे रहे हैं आपको देखिए दोस्तों इसमें छोटे हैं कोई साब ले सकते स्ट्रेणर जो आपको कमफर्टिवन लगे आप इसम ने तो यह तो हर गर बिल जाती है आम लोक овूरी नेकालती है तो आय matarकर पहले दिखाते आपको हम बना के से ऐसे कैसा आँ दोस्तों कि एक बड़ डाल के निकाल चुकियों ठीक हो दिखाती हूं इस तर ऐसे दीरे दीरे थोड़ा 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 दोचलनक सब्के टाली हूं इसके गोरगोल बुंडी दिकल रहे हैं सारी बुंडी इसी तर दियार कर लेंगे कि देखिए दोस्तों हमारी बुंडी बन के फैयार है इस तर ऐसे गोल्डन ब्राउन हो जाए है कि बहुत जादा लाव नहीं करनी है अच्छा कलर आगे हमारी बुंडी में चास्नी भी हल्की गुंगो नहीं हो अभी इसमें डालिएगा यह देखिए दोस्तों मैंने चास्नी पलेट लिए इसमें क्या करेंगे हम इसी में चास्नी डाल देंगे अच्छी थोड़ी ज्यादा रखेंगे बुंदी कम रखेंगे ताकि यह अच्छे से सोख हो जाए और हमारी बुंदी फूल जाए चास्नी में जाके इसको थोड़ी दिर ऐसी डखके छोड़ देंगे यह देखिए दोस्तों हमारी बुंदी ने अच्छी से चास्नी को पी लिया है देखिए पूरी तरह से अच्छी से फूल गई है यह देखिए एक पूरी अच्छी से भर गया रस मैं आपको दिखाते हैं सब्टो के यह देखिए दोस्तों हमारी कितने अच्छी से बनने है अच्छी से फूल गई है इसका पत्तब यह देखिए दोस्तों अगर ही मेरी वीडियो चरह से भी आपको अच्छी लग दीगो प्लीज लाइक शियर सस्क्राइब चलू करिए दोस्तों आपका सपोर्ट मेरी लिए बहुत मायने रखता है और ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो में आप लोग के लिया लाती रहूंगी नीचे दीग मेरी बेल आइकन की बटन को प्रेस करना मत भूलेएगा दोस्तों ताकि हर वीडियो की नॉटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहें अब बताईएगा मेरी वीडियो आप लोग को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में प्रेंकि दोस्तों वाया दोस्तों